Hello everyone, welcome to Competition Community. I am Tarun here और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं भारत में प्रमुख कोल उत्पादक क्षेत्र। देखिए, जब हम यहां पर कोयला की बातें करते हैं तो ये सीधा सीधा आपके Mains का Paper-5 और Paper-5 में एक सब्जेक्ट है पार्ट 2, जिसको हम जानते हैं इंडियन Geography, मतलब भारतीय भूगोल का एक महत्वपूर्ण एक पार्ट है, एक चैप्टर है जिसको हम लोग जानते हैं खनिज एवं ऊर्जा। तो खनिज और ऊर्जा के अंतर्गत यानी कि मिनरल्स और एनर्जी के अंतर्गत एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हमको पढ़ना होता है, वो होता है आपका coal यानी कि कोयला, राइट। अब हम कोयला की जब बातें कर रहे होंगे तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि यार कोयला india में कहां कहां और किन किन क्रम की चट्टानों में पाया जाता है, मतलब आपको रॉक ग्रुप भी आपको पता होनी चाहिए। तो अपन एक काम करते हैं ना, जब ये नोट्स बना रहे होंगे या फिर जब हमारे पास कुछ कंटेंट रेडी करना होगा तो हमको कुछ इस प्रकार से करना है कि कोयला से संबंधित अगर कोई भी क्वेश्चन आए, समझिएगा, भले टॉपिक है हमारा भारत में कोयला का वितरण या फिर यूं कहें कि हमारे भारत में कोयला का उत्पादन कहां कहां पर होता है, बट उसके पहले मैं चाह रहा हूं कि दो तीन चीजें आपके माइंड में सेट हो जाएं कि कोयले से संबंधित अगर कुछ भी क्वेश्चन आ रहा है तो वो आपसे बनने चाहिए, राइट। तो सबसे पहले हम देखते हैं यार कोयला जो रहता है india में किन क्रम की चट्टानों में मिल रहा है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि वो चट्टानें कौन कौन सी है। उसके बाद चट्टान यानी कि हमारा रॉक ग्रुप हो जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद दूसरा ये आपको पता होना चाहिए कि यार कोयला जो है वो कितने प्रकार का पाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है भारत में कोयले के प्रकार, राइट। तो आपको पता होना चाहिए कि प्रकार यानी कि टाइप्स, ओके। इसके बाद हम लोग चलेंगे दोस्त कि हमारा क्षेत्रवार, क्षेत्रवार का मतलब होता है कि स्टेट हम ले सकते हैं इसको, मतलब राज्य ले सकते हैं कि भाई स्टेट में कहां कहां पर और किन किन स्थानों पर पाया जाता है। और एक और चीज हम देख लेंगे जिसको बहुत कम पूछा जाता है लेकिन आपको पता होना चाहिए यार जिसके बारे में पढ़ रहे हो उसका उपयोग क्या है, मतलब यूज तो पता होना चाहिए ना, तो इसके उपयोग क्या चीज है, ये मतलब ये मेजर चीजें होंगी जो आपको पता होनी चाहिए। जब आप नोट्स बना रहे होते हैं तो आपको ये चीज जरूर से बनाना चाहिए। किसी भी आप लाइक, अ, मिनरल्स की बातें कर रहे हो, आप एनर्जी की बातें कर रहे हो या किसी उद्योग की आप बातें कर रहे हैं, तो कम से कम हर एक, अ, पॉइंट में या हर एक चैप्टर में आपकी की पॉइंट्स होनी चाहिए जिससे आपको पता चल सके कि हाँ मुझे इन इन बिंदुओं पर अपने जो नोट्स हैं वो रेडी करने हैं, ठीक है ना। आइए तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे ये चट्टान कौन कौन से यहाँ पर किन किन प्रकार की चट्टानों में india में कोयला पाया जाता है, राइट। आइए तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं और मैप भी बना लेते हैं ताकि मैप से हमको समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है। तो सबसे पहले हम india का मैप यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे यार। First of all will draw the map of India. ये हमने भारत का मैप यहाँ पर हमने ड्रॉ किया। अब मैं यहाँ पर जो आपको चीजें बताने जा रहा हूँ ध्यान से समझते जाइएगा, देखिए जाइएगा। सबसे पहले तो यार जो coal रहता है ना india में, वो आपको दो प्रकार की चट्टानों में देखने को मिलेगा। एक हो जाएगी तुम्हारी गोंडवाना और एक हो जाएगा तुम्हारा तृतीयक।
गोंडवाना को इंग्लिश में अपन गोंडवाना बोलेंगे, इसको हम लोग टर्शियरी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे हम जब चट्टानों का आयु पढ़ते हैं, मतलब युग जब हम पढ़ते हैं, सेनोजोइक हम पढ़ते हैं, क्रिटेशियस पढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग जो है लाइक जो रिसेंट ईयर्स है जिसमें तृतीयक है, फिर चतुर्थक चट्टाने, तो ऐसे अलग अलग क्रम है, वो अलग पार्ट है, उसको हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। तो जो गोंडवाना है वो इससे थोड़ा सा पुराना है, गोंडवाना जो रहता है तृतीयक से पुराना है। तो गोंडवाना क्रम की जो चट्टाने रहेंगी india में, ज्यादातर जो coal है यानी कि 98% जो coal है वो कहां से मिलेंगे आपको? गोंडवाना क्रम की चट्टानों में। सर ये गोंडवाना क्रम की चट्टानें भारत की किस राज्य में आती, ये भी बता देते तो अच्छा हो जाता। बिल्कुल, गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं, तुमको पूरा ये वाला जो बेल्ट नजर आ रहा है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ है ना, तुम्हारा इधर झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और इधर तुम्हारा है ना तेलंगाना, आंध्रा, ये वाला जो पूरा बेल्ट है ये सब की सब तुम्हारे गोंडवाना बेल्ट है। और इसके बाद जो हमने देखा टर्शियरी यानी कि तृतीयक, तो जो तृतीयक वाला जो क्षेत्र रहेगा वो आपका ये वाला क्षेत्र हो जाएगा, स्पेशली इन हिमालयाज। तो यहाँ पर आपका जम्मू कश्मीर, इधर आपको मिलेगा अरुणाचल प्रदेश, आसाम और मेघालय। तो ये वाला जो बेल्ट है आपका तृतीयक है यानी कि टर्शियरी, जहां पर मुश्किल से 2% ऑफ the coal, मतलब भारत का 2% जो कोयला है वो टर्शियरी क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। तो आपने शुरुआत कुछ इस प्रकार से करी कि भाई भारत में जो कोयला है वो ज्यादातर गोंडवाना क्रम की चट्टानों में मिलता है, जिसमें लगभग 98% हिस्सा शामिल है। प्रमुख क्षेत्र ये ये राज्य हमने बता दिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, बंगाल, आपका नीचे तेलंगाना, आंध्रा। फिर आपने बताना है कि सर 2% जो आपके coal हैं वो कहां पर मिलेंगे? टर्शियरी क्रम की चट्टानों में, टर्शियरी यानी कि तृतीयक, जो कि थोड़े से नए हैं गोंडवाना के कंपैरिजन में। और ये प्रमुख जो क्षेत्र है वो तुम्हारा जम्मू कश्मीर है, देन आपका आ, क्या बोलते हैं मेघालय है, असम है, अरुणाचल, ये वाला क्षेत्र, ठीक है ना। इतना आपने बता दिया। अब हम चलते हैं, ये शुरुआत हो गया, मान के चलिए कि आपने लगभग टू टू थ्री लाइन्स यहां से आपने कंप्लीट कर ली। अब हम चलते हैं, अभी स्टेट में आएंगे, स्टेट के साथ साथ उनके एरिया के बारे में भी हम लोग यहाँ पर बातें करेंगे। लेकिन उसके पहले हम लोग क्या कर लेते हैं कि कोयले के कितने प्रकार होते हैं उस पर थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग आएंगे कि क्षेत्रवार इसका वर्णन क्या, मतलब विवरण इसका क्या होने वाला है। तो सबसे पहले मैं यहां पर देख लेता हूं, है ना, कोयले के प्रकारों की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, टाइप्स मतलब प्रकार। तो जो प्रकार होंगे मेरे दोस्तों चार प्रकार से यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है क्या। आइए तो चारों प्रकार को हम लोग वन बाय वन यहां पर समझ लेते हैं। सबसे पहले होगा मेरे दोस्तों एंथ्रेसाइट। क्या होगा तुम्हारा? एंथ्रेसाइट, ठीक है ना। दूसरा जो आपका टाइप्स होगा वो क्या होगा? बिटुमिनस, बिटुमिनस। तीसरा जो टाइप होगा यहां पर इसको हम कहेंगे लिग्नाइट।
लिग्नाइट, इंग्लिश में भी यही नाम होंगे, ठीक है। और चौथा जो टाइप होगा आपका हो जाएगा पीट। इंग्लिश में सब नाम सेम रहेगा, मतलब एक्चुअली इंग्लिश ही नाम है, इसको हमने देवनागरी लिपि में यहाँ पर लिखा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे चार प्रकार से कोयले मिल रहे हैं, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। अब यहाँ पर यह भी आपको जानना आवश्यक है कि किस प्रकार के coal की क्वालिटी ज्यादा अच्छी होती है। तो मैं आपको बता दूं, जो कोयला रहता है ना, पहले तो भाई लकड़ी वाला कोयला नहीं, बहुत सारे बच्चे ऐसे कंफ्यूज जाता है, सर वो जो हम लकड़ी जलाते हैं वो क्या नहीं, वो तो चारकोल हो जाता है। ये जो coal होता है इसको हम धरती के अंदर से निकालते हैं, ये खनिज है, हमने बताया ना, वो चट्टानों में पाया जा रहा है, तो चट्टानों में पाया जाएगा यानी कि पत्थरों में पाया जा रहा है, और पत्थर मतलब भाई क्या है, ये खनिज है जिसको धरती के अंदर से क्या किया जा रहा है, निकाला जा रहा है, ठीक है क्या। तो एंथ्रेसाइट जो coal होता है या एंथ्रेसाइट टाइप का जो कोयला रहता है, ये सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोयला होता है, ये उत्तम क्वालिटी का कोयला होता है, जिसमें लगभग 90% क्या होगा जी, कार्बन होगा, याद रखना लगभग 90% कार्बन होगा, जिसकी मात्रा india में बहुत कम मिलती है। मतलब हमको एंथ्रेसाइट कोयला जो है बाहर से मंगाना पड़ता है। और साथ ही साथ मैंने एक और पॉइंट यहां पर आप लोगों को बताया था कि कोयले का उपयोग क्या क्या होता है, तो उपयोग को भी मैं साथ साथ यहां पर बताते चल रहा हूं बेटा, याद रखना, उपयोग को मैं उन्हीं coal के आधार पर आपको यहां पर बताते चलूंगा, राइट। तो ध्यान दीजिएगा, इसी एंथ्रेसाइट कोयले का जो उपयोग है वो किया जाता है धातु शोधन के लिए। धातु शोधन का मतलब होता है जब हम स्टील यानी कि इस्पात जब बना रहे होते हैं, यानी कि आयरन इंडस्ट्रीज में लौह उद्योग की जब हम बातें करेंगे, जब इस्पात का निर्माण होता है यानी कि स्टील का जब निर्माण होता है, उस समय जब मेल्टिंग किया जाता है तो इसी कोयले का उपयोग किया जाता है जिसकी कार्बन क्वालिटी बहुत अच्छी हो, मतलब जहां पर गुड क्वालिटी ऑफ कार्बन आपको देखने को मिलेगा उस कोयले को हम यूज करते हैं। आप बोलेंगे सर बिटुमिनस भी तो यूज किया जाता है, जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि बिटुमिनस की जो क्वालिटी होती है वो होती है लगभग आपका 70 to 80% ऑफ द coal, यानी कि 70 से 80% क्या रहता है यहाँ पर, कार्बन रहता है। और ये आपका द्वितीय श्रेणी का उच्च क्वालिटी का coal होता है। लेकिन बिटुमिनस में जैसे यहाँ पर हमने बोला ना 70 टू 80%, तो कुछ केसेस में 80 85 भी चला जाता है, मतलब अच्छी क्वालिटी का जब बिटुमिनस कोयला होता है उसको यूज किया जाता है धातु शोधन के लिए। और थोड़ी सी क्वालिटी जब डाउन हो जाती है, मतलब 70 तक आ जाती है, तो उसको हम यूज करते हैं किसके लिए, उसको यूज किया जाता है पावर प्लांट में विद्युत उत्पादन करने के लिए। क्लियर? अब हम बढ़ते हैं दूसरा जो आपका coal है, मतलब तीसरे नंबर का है, वो हो जाएगा तुम्हारा लिग्नाइट। तो लिग्नाइट में जो पाया जाता है लगभग 50 टू 60%, 50 से 60% क्या देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर, कार्बन देखने को मिलेगा। इसका जो उपयोग किया जाता है ज्यादातर हम लोग उपयोग करते हैं पावर प्लांट। तो पावर प्लांट मतलब देखिए एक और टॉपिक यहां पर बनता है, coal आधारित या कोयला आधारित पावर प्लांट। अभी हाल ही में UPSC का पेपर हुआ था, उसमें भी यह क्वेश्चन पूछा गया था कि india में विद्युत उत्पादन जो हो रहा है वो सबसे ज्यादा किस पर आधारित है। india में हमारे विद्युत उत्पादन के बहुत सारे सोर्सेस हैं, जैसे कि कोयले को हम जलाकर हम क्या करते हैं, वहां से स्टीम जनरेट किए, उसके बाद हमने क्या किया, विद्युत उत्पादन किया। उसके बाद हम किससे विद्युत उत्पादन करते हैं, हम जल विद्युत उत्पादन करते हैं। इसके अलावा हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज रहते हैं, उससे हम विद्युत उत्पादन कर सकते हैं। परमाणु ऊर्जा के माध्यम से विद्युत उत्पादन कर सकते हैं। तो बहुत सारे हमारे पास क्या है, सोर्सेस हैं, जिसमें सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला क्या है तुम्हारा, कोयला है, याद रखिएगा। तो पावर प्लांट में यानी कि विद्युत ऊर्जा गृह में जिसका प्रयोग किया जाता है वो किसका किया जाता है, जनरली लिग्नाइट का या फिर ऐसे कोयले का जो कि मध्यम श्रेणी के होते हैं और जिसमें कार्बन की मात्रा जो है एवरेज रहती है, मतलब ज्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है, एवरेज फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट। जैसे कि ये लिग्नाइट है, सबसे ज्यादा आपको कहां पर देखने को मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा तमिलनाडु वाले क्षेत्रों में, याद रखना कहां पर, तमिलनाडु में। तो वहां पर एक जगह है जिसका नाम है नैवेली, ये क्वेश्चन तुम्हारा पूछा भी गया है, क्या नाम है इसका, नैवेली। तो नैवेली में ये आपको देखने को मिलेगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पीट की हम लोग यहाँ पर बातें कर लेते हैं। तो जो पीट कोयला रहता नहीं, ये सबसे निम्न क्वालिटी का coal होता है, सबसे निम्न, मतलब इसको मैं यूं कहूं कि सबसे बेकार कोयला होता है ये, इसमें नमी की मात्रा ज्यादा होती है, या यूं कहें कि कोयले के बनने की जो शुरुआत है वो पीट कोयले से ही होती है। आपको इस प्रकार से समझना है, जैसे आप जब घरों में लकड़ी जलाते हैं या फिर लकड़ी जलाने का आपने काम वगैरह देखा होगा, प्रोसेस देखा होगा, तो वहां पर क्या होता है, जो लकड़ी गीली है उसको आप जला नहीं सकते, या जलाओगे तो बहुत ज्यादा धुआं छोड़ता है। उसी प्रकार से पीट कोयला जो रहता है इसमें कार्बन की क्वालिटी बहुत कम रहती है, बिलो फोर्टी परसेंट यहाँ पर आपको कार्बन देखने को मिलेगा। और इसीलिए इस प्रकार का जो कोयला रहता है उसको तापीय विद्युत गृह में बहुत कम यूज कर पाते हैं, क्योंकि ज्यादा एफिशिएंट नहीं होता, ये राख बहुत ज्यादा छोड़ता है, यानी कि ऐश। मैंने बताया ना कि जो धुआं छोड़ेगा वो बहुत ज्यादा राख भी छोड़ता है। और ये वाला जो coal है तुम्हारा कौन सा, एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट जो रहता है ये इतना ज्यादा जल जाता है, इतना ज्यादा जल जाता है, मतलब ये धुआं न के बराबर देगा, साथ ही साथ ये राख भी बहुत कम छोड़ता है। आप बोलोगे सर क्या प्रदूषण स्तर भी कम होता है? देखिए प्रदूषण तो डेफिनेटली होगा, लेकिन इनकी तुलना में प्रदूषण ये थोड़ा सा कम देगा। इसकी सीवी ज्यादा रहती है, सीवी मतलब कैलोरीफिक वैल्यू। इसको कुछ इस प्रकार से समझिए, उदाहरण के तौर पे मैंने एक छोटा सा टुकड़ा जलाया 50 ग्राम का, उससे मेरी चाय बन गई। और दूसरा, मुझे अगर इससे चाय बनानी है तो मुझे कम से कम 200 ग्राम कोयले की आवश्यकता पड़ेगी। यानी कि अगर पीट वाला कोयला यूज कर रहा हूं तो मुझे ज्यादा क्वांटिटी में यूज करना पड़ता है, और एंथ्रेसाइट अगर यूज करो तो मुझे कम क्वांटिटी में यूज करना पड़ता है। कारण यह है कि ये जलने के बाद राख देता है, और ये जलने के बाद राख यानी कि ऐश बहुत कम या न के बराबर देता है। तो आपने कोयले के प्रकार को समझा और कितने प्रकार के कोयले india में पाए जाते हैं ये भी आपने देखा। एक और चीज आपको याद रखना है, कुल जो कोयला है india में, जैसे हमने कहा गोंडवाना, तो टोटल जो coal है लगभग 80% जो coal है india में वो कैसा है दोस्तों, वो बिटुमिनस प्रकार की श्रेणी का है। मतलब उच्च मध्यम जो एक क्वालिटी होता है, है ना, ये सबसे उच्च क्वालिटी कौन सी होगी, एंथ्रेसाइट।
उच्च मध्यम कौन सी हो गई तुम्हारी? बिटुमिनस। मध्यम कौन सी हो गई? लिग्नाइट हो गई। और निम्न क्वालिटी का कौन सा हो गया तुम्हारा? पीट हो गया। तो इस प्रकार से चार प्रकार के हमारे यहाँ कोयले हैं, जिसमें से एंथ्रासाइट बहुत कम देखने को मिलेगा, जम्मू कश्मीर वगैरह क्षेत्रों में मिलता है तृतीयक वाले में। बाकी जो बिटुमिनस वाला जो पार्ट है वो आपको छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड ऑल आंध्रा वगैरह में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब 80% जो कोयला है वो हमारे पास किस प्रकार की है? बिटुमिनस श्रेणी का है। और लिग्नाइट वाला ज्यादातर आपको तमिलनाडु वाले क्षेत्रों में देखने को मिलेगा। ठीक है, आइए ये हमने यहाँ पर बातें कर ली किसके बारे में, हमने कोयले का उपयोग देख लिया, कोयले के हमने प्रकार भी हमने यहाँ पर देख लिए, और किन किन चट्टानों में कोयला यहाँ पर पाया जा रहा है इसको भी हमने यहाँ पर देख लिया। अब सबसे बड़ा सवाल जो कि हेडिंग था वो ये था कि भाई कोयले का जो उत्पादन है, प्रोडक्शन है, वो किस प्रकार से है, कहाँ कहाँ पर कितना कितना हो रहा है और कौन कौन सा क्षेत्र है, ये हमको यहाँ पर बतानी है, ये चीजें हमको यहाँ पर देखनी है। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग मैप ऑफ india अगेन फिर से बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी मैप ऑफ india बना हुआ है, है ना। इसमें हम एक काम करेंगे, इसको मैं रफ कर लेता हूँ, इसको मैं मिटा लेता हूँ। और जब भी आपसे पूछा जाता है क्षेत्रवार विवरण, तो आप एक काम करिएगा, आप जो है इस मैप को, है ना, थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ। चलिए, जैसे ही आपसे पूछा जाता है तो आप देखिए इसको बनाने के दो तरीके हैं आपके पास। पहला तरीका, यार आपको पता है कि कौन कौन से स्टेट में कोयला पाया जाना है, you know that. तो आपको पता है कि वेस्ट बंगाल में पाया जाएगा, आपको पता है कि यहाँ पर झारखंड है, जेकेएच, आपको पता है उड़ीसा में पाया जाएगा, आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में पाया जाएगा, आपको पता है कि मध्य प्रदेश में पाया जाएगा। ये आपको पता होना चाहिए ना, क्योंकि आप आंसर राइटिंग करने जा रहे हैं तो आपको पहले ये चीजें पता होनी चाहिए। थ्योरेटिकल फॉर्म में तो लिखना ही है, आपको मैपिंग भी करनी है, और मैपिंग कैसे करनी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, राइट। तो आपने यहाँ पर वेस्ट बंगाल बना लिया जी, आपने यहाँ पर झारखंड बना लिया जी, आपने यहाँ पर उड़ीसा बना लिया जी, आपने छत्तीसगढ़ बना लिया और आपने मध्य प्रदेश बना लिया। ये पांच मेजर एरिया है दोस्तों, याद रखना। तो मैं एक और तरीके से भी बताऊंगा, पहले ये वाला तरीका बता रहा हूँ, फिर इसका एक और तरीका है और क्वेश्चन भी बताऊंगा कि कैसे आपको पूछा जाएगा, है ना। या फिर आपकी जानकारी के लिए इसको मैं एडवांस में रख देता हूँ यहाँ पर, याद रखना, डोंट गेट कंफ्यूज। हम इसको एक और प्रकार से पढ़ेंगे। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि भारत के प्रमुख उन क्षेत्रों का वर्णन करिए जो कि कोयले से संबंधित हैं, या भारत की उन नदी घाटियों का वर्णन करिए जो कि सीधे सीधे कोल से संबंधित हैं। तो दोनों का आंसर ऑलमोस्ट सेम होगा। डिफरेंस क्या है ये मैं बताऊंगा। पहले हम इसको क्लियर कर लेते हैं, पहले हम इसको कवर कर लेते हैं, फिर यहां पर मैं आऊंगा, है ना। पहले हम सीधा सीधा स्टेट वाइज चलते हैं। यहां पर भी नदी आप बता सकते हैं, कोई इश्यूज नहीं है, लेकिन चूंकि पूछा नहीं गया है, आपको सीधा सीधा राज्य पूछ रहा है तो आप राज्य बताइए, नदी बताने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो क्वेश्चन जिसके अभी हमने बातें करी, अगर आपसे पूछ रहा है कि भाई नदी बताओ, आपको स्पेशली नदी से संबंधित पूछा है तो आपको नदी बताना ही पड़ेगा, मस्ट है। क्वेश्चन की डिमांड को समझिए, पूछना क्या चाह रहा है। आइए, तो पहले हम इन पांच राज्यों पे फोकस करेंगे। इसके अलावा यार देखो, अपने माइंड में रखना है सर, महाराष्ट्र में भी आपको देखने को मिलेगा।
सर आपको यहाँ पर तेलंगाना में भी देखने को मिलेगा और आपको आंध्र प्रदेश में भी देखने को मिलेगा और तमिलनाडु तो हमने बताया ही है। तो सर क्या हर स्टेट को इस प्रकार से इंडिविजुअली ऐसे मैपिंग करने के स्टेट स्टेट का मत करिए ना, कोई दिक्कत नहीं है। आपने india का मैप ड्रॉ कर लिया, आपने इस प्रकार से चीजें बना ली, दैट्स इट, ठीक है। अभी जो हम बता रहे हैं कौन से क्रम वाली रहेंगी, गोंडवाना। तो गोंडवाना को मैंने व्हाइट कलर से इस प्रकार से रिमार्क कर लिया है। अब देखिए यार, हमको पता है कि सबसे ज्यादा जो coal मिलेगा, जो coal बेल्ट है, वो है हमारा छोटा नागपुर बेल्ट। मतलब यूं कहें आपका उड़ीसा, झारखंड, बंगाल, ये वाली जो पेटी है सबसे ज्यादा यहां पर आपको देखने को मिलेगी। तो शुरुआत कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले वेस्ट बंगाल की मैं बातें करूंगा। तो वेस्ट बंगाल में जो स्थान है उसका नाम है रानीगंज। क्या नाम है? रानीगंज। और रानीगंज जो है ना, ये सबसे पुराना भी है। क्वेश्चन ये भी आता है कि वो कौन सा क्षेत्र है जहां पर सबसे पुराने क्षेत्रों में से एक है कई बार, है ना। तो आप देखिए जब Mains में आंसर लिख रहे होते हैं ना, तो कुछ चीजों को स्पेसिफाई कर दीजिए। मतलब जैसे अगर हम यहाँ पर 12-15 coal एरियाज पढ़ेंगे तो आपको पूरे के बारे में ज्यादा डिटेलिंग करने की नीड नहीं, लेकिन जो कुछ है स्पेशल आप उसको लिख दीजिए। बताइए कि रानीगंज पश्चिम बंगाल में है और ये सबसे पुराना coal एरिया है। इसके बाद झारखंड में चलते हैं तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा मिलेगा। तो झारखंड में जैसे कि आपने सुना होगा सबसे फेमस है झरिया। तो झरिया भी जो है वो सबसे बड़ा coal ब्लॉक है। coal ब्लॉक के बारे में पूछा जाता है, है ना। इसके अलावा क्या मिलेगा आपको? करणपुरा, करणपुरा। फिर क्या मिलेगा? गिरिडीह। तो ये कहां पर मिल जाएगा तुमको? झारखंड में देखने को मिलेगा। Is that clear? फिर हम आते हैं उड़ीसा की तरफ। उड़ीसा में अपन चलिए, उड़ीसा में दो तीन आपको मिलेंगे, जैसे कि तलचर है, उड़ीसा में आपको मिलेगा तलचर है। इसके अलावा आपको क्या मिलेगा? रामपुर मिलेगा, रामपुर, है ना। इसके अलावा आपको क्या मिलेगा? हिमगिरी। ऐसा मतलब आप दो दो तीन तीन भी लिखोगे पूरे राज्यों का तो चलेगा, ऐसा नहीं कि आपको पूरा एरिया लिखने की आवश्यकता है। जहां पर एक आध फेमस हो तो आप एक आध को लिख लीजिए, जहां पर दो तीन फेमस हो वहां पे दो तीन लिख लीजिए। तुम्हारे पास वैसे भी इतने सारे राज्य हो जाते हैं, one two three four five six seven eight nine, ठीक है ना, मतलब पांच इधर से चार इधर से, तो भाई दो दो भी लिखते हो तुम ऑन एन एवरेज तुम्हारे पास सत्रह अठारह तो ऐसे ही हो जाते हैं। उसके अलावा तुम यहाँ पे इधर ला, मतलब क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी डालोगे, जम्मू कश्मीर में, मतलब मोटा मोटी आप बीस जगहों के नाम लिख रहे हो, मतलब मोर देन इनफ है ये, मुझे ऐसा लगता है उतना सफिशिएंट है, राइट। तो देखिए आपको मैंने आपको इस प्रकार से बनानी है ताकि पता चले। ये देखो प्रॉपर वे में दिख रहा है ना, मतलब देखने में भी अच्छा लग रहा है कि हाँ यार कोई चेकर्स जब आएगा तो देखेगा तो अच्छा हाँ वेस्ट बंगाल का ये दिख गया, उड़ीसा का ये, एकदम तुरंत दिख रहा है। ऐसे आड़े तिरछे नहीं बनाने आपको, प्रॉपर वे में बनाने। तो ये कब बना पाओगे? जब आपको ऑलरेडी पता रहेगा। क्या क्लियर? आपको जब पता है कि कहां पर कितने कितने एरियाज को मेंशन करने हैं। अब जैसे इधर देखो, हमको यार एपी, तेलंगाना और तमिलनाडु के भी लिखने हैं, तो हो सकता है एपी को हमने यहाँ लिख दिया, तेलंगाना तमिल को इधर लिख दिया, महाराष्ट्र को इधर लिख दिया, एमपी को इधर। सीजी के लिए जगह नहीं, सीजी को ऊपर लिख लेते हैं दोस्त।
तो पहले तुम एमपी के लिए जगह बना लो। तो एमपी में जो क्षेत्र तुमको जो मिलेंगे पहले तुम उसके बारे में देख लो। एमपी में कौन कौन सा मिलेगा, कैंसी, जब हम लोग इस कटनी वाले रास्ते में जाते हैं तो दो तीन जगह हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो आपको मिलेगा मेरे दोस्तों सिंगरौली, याद रखना रैनी अलग है, अभी रैनी भी हम पढ़ेंगे ना, याद रखिएगा। अभी हम देख रहे हैं वो सिंगरौली है। क्या बोला मैंने, एमपी में जो मिल रहा है वो है सिंगरौली। उसके अलावा तुम्हारा क्या मिलेगा, यहां पर जब हम जाते हैं तो सुहागपुर करके, सुहागपुर तो फेमस एरिया है, कहां पर, एमपी में, है ना। इसके बाद आ जाइए छत्तीसगढ़ में आइए। छत्तीसगढ़ के लिए यहाँ पर जगह है तो दोस्तों यहाँ पर आप बना लीजिए एक लाइन, कोई दिक्कत नहीं है, छत्तीसगढ़ में बना लीजिए। और चूंकि हम तो छत्तीसगढ़ के हैं यार, यहाँ पे तो बहुत सारी जगह, वैसा नहीं छत्तीसगढ़ के हैं सर हमको तो इतने सारी जगह का नाम है, पूरा छत्तीसगढ़ आठ नौ जगह नहीं भर देना है भाई। मतलब कई बार होता है ना जोश में होश खो बैठते, तो वैसा नहीं करना है आपको, है ना। आपको जो है प्रॉपर मतलब कुछ एक जो जगह है उनके नाम आपको याद रखने हैं। Is that clear? चलिए तो यहाँ पर हम देखते हैं छत्तीसगढ़ के जो स्थान है, फॉर एग्जाम्पल ऊपर से शुरू कर लेते हैं, कोरिया मेजर प्लेस है उसको लिख लो, कोरबा और रायगढ़ हो गया। नो डाउट आपको यार इतने सारे नाम पता है, आपको झिलमिली पता है, आपको आ, क्या बोलते हैं सोनहट वाला एरिया पता है, ठीक है ना, आपको और भी कोरबा के बहुत सारे जो हसदेव अरण्य वाले एरियाज पता है, कोई दिक्कत नहीं है, नो इश्यूज। बट आपको वहां पर अपना प्रदर्शन नहीं करना है, क्षमता प्रदर्शन, राइट। आपको जितने नीड है, क्योंकि देखो बाकी स्टेट के भी आप दो दो तीन तीन लिख रहे हो तो यहाँ पर भी तीन लिखो, ठीक है ना। आइए महाराष्ट्र में चलते हैं, तो महाराष्ट्र में क्या क्या देखने को मिलेगा? महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगा जैसे कि आपको कामटी देखने को, आपको वर्धा देखने को मिलेगा, राइट। ये आपके महाराष्ट्र हो जाने हैं। तेलंगाना में हम जाएंगे दोस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तेलंगाना का, ये है सिंगरैनी है, वो सिंगरौली था ना, तेलंगाना का है सिंगरैनी। क्या बताया मैंने, सिंगरैनी, ठीक है। आंध्र प्रदेश का जो मिलेगा वो है पांडुर, आंध्र प्रदेश का जो मिलेगा आपको पांडुर, ठीक है। और तमिलनाडु में जो मिलेगा वो है नयवेली, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था नयवेली। देखो अब आप बोलोगे सर इतना बड़ा डायग्राम बनाएंगे सर फिर बाकी लिखेंगे कैसे? तो दोस्त आपको डायग्राम थोड़ा सा छोटा बनाना है, इतना बड़ा मैं आपको समझाना था इसलिए बनाया हूं। आप जब भी डायग्राम बनाएंगे तो कोशिश करिए अगर आठ या दस नंबर में है उसमें ऐसा डिटेलिंग आपको करनी है। जब फोर मार्क्स के जब रहते तो वहां पर इस प्रकार की ज्यादा डिटेलिंग नहीं कर सकते, आपको सिंपल नाम लिखने हैं क्योंकि वैसे में पूरा जगह भर जाएगा। आठ या दस नंबर के तो आपको डायग्राम थोड़ा सा कॉम्पैक्ट बनाना है। और डायग्राम बनाने के बाद देखो जिस प्रकार से मैंने ऐसे लाइंस निकाले हैं पूरे आपको इंडिविजुअल्स नजर आ रहे होंगे, कहीं पर भी आपको हौच पौच नहीं लगेगा, है ना।
तो ये प्रैक्टिस करने से आएगा, मतलब आपको पहले से पता होना चाहिए कि भाई यहाँ यहाँ पर ये ये चीजें हैं करके, ठीक है। तो आपको ये प्रैक्टिस से समझ आएगा, आप ऐसे नहीं बना पाएंगे इसको, है ना। आपको इसके लिए चाहिए रहेगी प्रैक्टिस, तो एक बार घर में जरूर आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Is that clear? एक बार फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम जो है आ, ये तो आपका गोंडवाना वाला हो गया, फिर इसके बाद हम टर्शरी वाला करते हैं। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस प्रकार से आपको यहाँ पर ड्रॉ करने हैं, बनाने हैं, ठीक है क्या। चलिए तो हम इधर आगे बढ़ते हैं। ये गोंडवाना वाला हो गया, अब हम टर्शरी वाला देखते हैं। टर्शरी वाले को मैं थोड़ा सा येलो कलर में यहाँ पर बनाऊंगा। तो टर्शरी में मेरे दोस्तों यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट राज्य दिखने वाले हैं, तीन इंपॉर्टेंट राज्य होने वाले हैं। कौन कौन सा होगा जी? एक तुम्हारा होगा मेघालय, एक क्या हो जाएगा आसाम, और एक क्या हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है ना। तो मेघालय में और असम में और अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन से जो स्थान है इसको हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। यहां पर हमने देखा कि ये वाला जो क्षेत्र था तुम्हारा कौन सा था, गोंडवाना वाला था, है ना। अब जो हम देख रहे हैं वो कौन सा है, टर्शरी वाला है। तो यहां पर हम देख लेते हैं अरुणाचल प्रदेश में नामचिक नामफुक, जगह का नाम है नामचिक नामफुक, ठीक है। असम में आ जाएंगे तो हमको मिलेगा जंजी और नजीरा, ठीक है। और यहां पर जब हम मेघालय में चलेंगे तो मेवलांग और चेरापूंजी। तो मैं येलो कलर से क्यों बना रहा हूं, क्योंकि ये जो क्षेत्र है ये तुम्हारा टर्शियरी कोल वाला क्षेत्र है, ठीक है ना। और यहां पर फिर मिलेगा जम्मू कश्मीर में एक आपको कालाकोट करके मिल जाएगा, जैसे बालाकोट आपने सुना है ना, वैसे यहां पर मिलेगा आपको कालाकोट। कहां पर है जी? जम्मू एंड कश्मीर। तो देखिए ये आपका अब कंप्लीट मैप हो चुका है। This is your complete map of the coal in India, ठीक है। अब आप खुद सोचिए मेरे दोस्त, अगर आपने इस प्रकार से बनाया, अगर इस प्रकार से स्थानीय वितरण पूछा, अगर एग्जामिनर सच में अगर रियल में नंबर देना चाहेगा, मतलब दिल से अगर नंबर देगा तो दिल खोल के नंबर देगा, यदि वो आपसे जलेगा तभी वो नंबर काटेगा, है ना। मतलब बोलेगा अरे भाई इतना अच्छा कोई कैसे बना सकता है, लिख सकता है, तभी वो नंबर काटेगा। अदरवाइज अगर आपने इस प्रकार से सीक्वेंस में प्रॉपर तरीके से बढ़िया सा आपने इसको लिखा तो डेफिनेटली वो आपको मार्क्स जरूर देगा। बस आपको ये लाइनिंग सीक्वेंसिंग ये थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा। मैं समझ रहा हूँ शुरू शुरू में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, जा सकता है। पहले तो आपको नाम याद रखना पड़ेगा, पहला चीज, पहला शर्त, मतलब नाम ही नहीं पता तो कैसे बनाओगे। दूसरा फिर आपको india का मैप कम से कम इतना बनाओगे ना, लगना चाहिए ना कि यार भारत का मैप है करके, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट चीज, जब आपको नाम भी पता है, मैप भी आपने बना लिया, आपको स्टेट को कुछ इस प्रकार से जमाने हैं ताकि दिखे कि हाँ यहाँ यहाँ पर ये स्टेट है, और उसके बाद वहां से जो एरो लाइन आप निकालोगे वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, राइट। तो एक बार और फिर से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर जो है हम आगे बढ़ेंगे नदी घाटी की वाली जो है, जो मैंने क्वेश्चन यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले कराया था या जो मैंने बोला था, तो इसकी यहाँ पर मैं बातें करूंगा। मेरे ख्याल से स्क्रीनशॉट आप सबने ले लिया। चलिए अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसको हम बताते हैं, ध्यान से समझना। अगर वो नदी घाटी की बातें कर रहा है कि यार आप उन क्षेत्रों के नाम बताइए जहां पर सीधा सीधा है ना ये नदी घाटी वाला वर्णन किया गया है, या फिर यूं कहें कि भारत के उन क्षेत्रों के नाम बताइए है ना जहां पर या जिन नदियों के किनारे कोयले वाले क्षेत्र आपको देखने को मिलते हैं। तो फिर से आप क्या कर लो बेटा, एक बार मैप ऑफ india फिर से बना लो। और प्रमुख बोला है जी, तो प्रमुख बोला है तो इसमें क्या करना है तुमको, प्रमुख बोला है तो प्रमुख जब बोलेगा तो आप क्या करिएगा, पूरे को यानी कि नॉर्थ ईस्ट वाले साइड को बनाने की नीड नहीं है, क्योंकि आपका मेन जो coal है 98% जो coal है कहां पर मिल रहा है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, आंध्रा, तेलंगाना, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ये वाले एरिया में आपको देखने को मिल रहा है। तो बाकी आप जो है जम्मू कश्मीर या फिर नॉर्थ ईस्ट को फोकस करने की यहां पर आवश्यकता नहीं है। चार नदी घाटियों के नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये जो नदी आपको यहां पर जो दिख रही है मेरे दोस्तों, which is one, this is Mahanadi, याद रखना कौन सी नदी है ये, महानदी। इसके बाद इधर से जो एक नदी निकल रही है, इस नदी का नाम है सोन नदी है। यहां से जो एक नदी ऐसे जा रही है, इधर जाके मिलेगी हुगली के साथ, जिसका नाम है दामोदर। और उसके बाद यहां से जो एक नदी निकल रही है, इस नदी का नाम है गोदावरी। क्लियर? ये आपने चार नदी यहां पर पहले ड्रॉ कर दिए, पहले आपने बना दिए। अब बाकी जो कहानी है ना, देखो मेरा 90% काम हो चुका, मेरा या आपका 90% काम हो चुका। बोले सर ऐसे कैसे, पहले वाले डायग्राम के सर पहले वाले में तो आपने इतना अच्छे इतना सारा ऐसे बना के रखा था, यहाँ पर आप बोल रहे हो 90%। जी हाँ बिल्कुल, अभी आप समझो ना बेटा, आपसे पूछ रहा है फेमस, आपको उन रिवर्स के बारे में बताना है जो कि coal के लिए फेमस है। तो आप देखिए महानदी बोल रहा है, इसका मतलब हमारे दिमाग में जनरली क्या आ जाता है, अरे सर महानदी कैसे हो सकता है सर, आपने सर ना ही आ, क्या बोलते हैं हसदेव नदी की बातें करी, नहीं आपने केलो नदी की बात करी, आप सीधा महानदी की बात कर रहे हो। तो भाई साहब महानदी की सहायक नदियां हैं ना, महानदी की उस सिस्टम में आ रही है ना, अल्टीमेटली आपको मेजर रिवर्स बताने हैं। जैसे यहां पर जब आप गोदावरी पढ़ रहे होते हैं तो गोदावरी की बहुत सारी सहायक नदियां हैं जो कि coal रीजन में ऑलरेडी हैं। इसका मतलब सर महाराष्ट्र के coal वाले क्षेत्र, तेलंगाना के कोल वाले क्षेत्र और आंध्र प्रदेश के कोल वाले क्षेत्र, ये किसमें आ जाएंगे तुम्हारे? गोदावरी नदी घाटी में आ जाएंगे। फिर आप बढ़िए मध्य प्रदेश के सोन, सॉरी मध्य प्रदेश के क्षेत्र और छत्तीसगढ़ के कुछ महत्वपूर्ण, लाइक आपका जो कोरिया वाला रीजन है, ध्यान से समझिएगा, वहां के पास से जो गुजर रही है ये आपका सोन नदी वाले घाटी के अंतर्गत आएगा। नीचे जब आ जाएंगे इधर हसदेव वाले में, इधर केलो वाले में, इनफैक्ट तुम्हारे उड़ीसा के वाले रीजन तलचर वगैरह में, ये सब के सब किस में आ जाएगा? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा बेल्ट। याद रखना मेरे दोस्त, महानदी में कौन कौन से आएंगे? छत्तीसगढ़ के नीचे मतलब रायगढ़ वाला हो जाएगा, कोरबा वाला हो जाएगा, तुम्हारा उड़ीसा वाला, उड़ीसा के जितने हैं सबके सब महानदी घाटी के अंतर्गत आएंगे। और जो बच गए आपका मतलब झारखंड, जे के एच और वेस्ट बंगाल, ये किसमें आ जाएगा दोस्त? ये आ जाएगा तुम्हारा दामोदर नदी घाटी वाले क्षेत्र में। मतलब जितने जितने आपने यहां पर लिखे थे उसी को वापस से क्या कर लेना है, यहां पर फिर से री इंसर्ट कर लेना है। समझ आ गया? कुछ नहीं करना है, मैंने केवल नदियों के नाम बताए और स्टेट के नाम गिना दिए। तो स्टेट वाला ऑलरेडी यहां पर मैंने बता दिया था ना, स्टेट में ये जगह है जहां पर पाए जाते हैं, उसी को कुछ थोड़ी करना है, बस यहां पे लाके कॉपी पेस्ट कर देना है, कहानी खत्म। इसलिए मैंने बोला 90% काम फिनिश, मतलब आपने कुछ नहीं है कि केवल नदियों के नाम यहां पर लिखे और नदी के बाद सीधा सीधा क्या हो गया तुम्हारा, कौन कौन से स्टेट कौन कौन से राज्य वहां पर पड़ रहे हैं, आपने वहां पर इनको बता दिया। है आसान। अब बड़ा सवाल, सर ये सब तो ठीक है, आप सर हमको डेटा बताओ सर, डेटा इज इंपॉर्टेंट, कि डेटा भी आपका पूछा जाता है, मतलब कहाँ कहाँ पर coal production और कितना कितना भंडारण है। तो इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, एक अलग से वीडियो मैं लाने वाला हूं खनिजों के उत्पादन से संबंधित, है ना। क्योंकि क्या होगा ना, देखो ऐसा नहीं है मैं जो चाहूं तो इसी वीडियो में बता दूं, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पर देख लो, उड़ीसा है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, ये सीक्वेंसिंग है जो लेटेस्ट है, जो डेटा आती है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ माइंस होता है और एक होता है गवर्नमेंट ऑफ coal, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ coal और मिनिस्ट्री ऑफ माइंस। तो दो चीज होगी दोस्तों, याद रखना। मिनिस्ट्री ऑफ coal जो रहेगा वो कोयले और लिग्नाइट से संबंधित है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस जो रहेगा वो उसकी कहानी अलग है, मतलब उसमें जैसे कि आपके लोहा है, एल्यूमिनियम है, तांबा है एंड ऑल, वो सारी चीजों के बारे में बताएंगे, मतलब उनके उत्खनन एंड प्रोडक्शन के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ जो coal और लिग्नाइट रहता है ये सिर्फ कोयले और लिग्नाइट से संबंधित रहेगा। लिग्नाइट को भूरा कोयला भी कहते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर हमने लिग्नाइट पढ़ा है ना आपको, इस लिग्नाइट को इस लिग्नाइट को ब्राउन coal यानी कि भूरा कोयला भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, ठीक है, याद रखिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रोडक्शन है इसका एक अलग से डिटेल वीडियो मैं बनाऊंगा, कहाँ पर कितना उत्पादन है, कितना भंडारण है एंड ऑल। आप बस मुझे ये बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा, हेल्पफुल था या नहीं था, और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली एक और टॉपिक मैं लेकर आपके लिए आने वाला हूँ, डिस्कस करने वाला हूँ। तो हमारे पास Geography में मेजर तौर पे जैसे टॉपिक होते हैं, एक हिमालय हो गया है ना, उसके बाद प्रायद्वीपीय पठार है, देन हम रिवर्स पढ़ते हैं, बहुत सारी नदियां हैं हमारे पास, जलवायु हम पढ़ते हैं। जलवायु का एक वीडियो ऑलरेडी शायद मैंने डाला हुआ है, एक दो मैंने चैनल पे डाले हुए हैं। और इसके बाद हमारे वन संसाधन आ जाते हैं, यानी कि प्राकृतिक वनस्पति है, खनिज है, ऊर्जा है, उद्योग है, जनसंख्या है। तो आप मुझे टॉपिक लिख दीजिए, सबसे ज्यादा जिस टॉपिक पे कमेंट होगा या जो पर्टिकुलर आपका पार्ट होगा उस पर फिर मैं एक जो नेक्स्ट वीडियो बनेगा वो वाला टॉपिक मैं लेके आऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा बताई गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो अधिक से अधिक इसको लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much, जय हिंद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।